किया चाले है जेसरी महाकाल क्या दोस्तों आप लोगों की पास 4G मुगाईल है पर उसमें आप लोग 5G नेट चलाना चाहते हो पर आप लोग 5G नेट नहीं चला पाते हो और आप लोगों ने जो है उसमें 266 बिशन पोर्ट चलाना है कुछ APN की सेटिंग आप लोग करते होगे कुछ चेड़ खानी करते होगे फिर भी जो है फाइब जी स्पीड नहीं मिलती है तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक ऐसी सेटिंग बताऊंगा APN की जिससे कारण जो है आप लोगों के मुवाइल में इंटरनेट की स्पीड काफी बढ़ जाएगी काफी हद तक बढ़ जाएगी ठीक अच्छा नेट चलने लगेगा अगर आप लोग गेम खेलते हो तो गेम भी बढ़िया चलेगा ओ पिंग भी हाई नहीं आने बारा पिं दोस्तों यह जो सेट है मेरे पास 4G है ठीक है और यहां पर हम अपनी स्पीड चेक करा देता हूं ठीक है तो यहां पर मैं आपको अपनी जो है इंटरनेट की स्पीड चेक कराता हूं ठीक है तो यह जो एक अप्लिकेशन है अब यहां पर मैं अपनी नेट की स्पीड चेक क स्पीड है अब यहां पर दोस्ट तो मेरी है यह ढगया तो यहां पर इंटरनेट की स्पीडी निकल के आ रही है 6.78 ठीक है? । कि इंटरनेट अब आपको प्रतुँंड यहां पर आपको जाना आपने सेटिंग पर ठीक है setting पर जाने के बाद दोस्तों यहां पर आपको जाना है internet ठीक है अब यहां पर आपको जाना है sim card पर select कर देना जैसे कि मैं यहां पर sim card पर select करता हूँ और अब यहां पर दोस्तों आपको अब यहां पर दोस्तों आप लोग देख सकते हो मेरा जो phone है ठीक है मेरा जो mobile है वो 4G है ठीक है मेरा 4G phone है ठीक है यह अब मैं यहाँ पर access point name पर click करता हूँ ठीक है मैंने यहाँ पर already पहले से ही मैंने APN बना रखा था ठीक है यह लिखने के बाद दोस्तों आप द्यान से देख लिजी साइड में speedboard next 2.0 ठीक है उसके बाद ok कर देना है और APN की जगहा पे लिखना है दोस्तों आपको SB23.5G ठीक है द्यान से आप लोग देख लिजी और end screenshot ले लिजी ठीक है उसके बाद दोस्तों proxy रहेगा not set port रहेगा not set ठीक है username पे दोस्तों लिखना है आपको hexa5g.jo अगर दोस्तों आप लोगों का atl का sim है boda phone का sim है कोई भी company का sim है मेरा जियो का है तो मैंने जियो लिख रखा है ठीक है तो ऐसे ही आपको भी लिखना है ठीक है यह लिख देना है okay कर देना है mmsc not set mms proxy not set ठीक है port not set और mccmnc ठीक है यह सभी की area के अलग लग code होते है अगर आप लोग इनको change करोगे तो आपका इंटरनेट थोड़ा सा बिगड़ा हुआ चलेगा ठीक छानेट नहीं चलेगा ठीक है तो इसको मस छेड़ना ठीक है उसके बाद अथो लेट्री टाइप इंग पे क्लिक कर देना है यह जो रहेगा पर फोर चैप ठीक है यह आपको दोनों भी सेलेक्ट कर देना है ठीक है उसके बाद एपन टाइप नॉट सेट ठीक है यह भी not set रहेगा यह दोनों सेलेक्ट कर देना है उसके बाद रोमिंग वाला भी दोनों सेलेक्ट कर देना है उसके बाद सबसे इंपूर्ट काम आता है यहां पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको यह से मिलेगा उपर से यह बाला यह मिलेगा ठीक इसको खटा देना ठीक है फिर अपके फोन वे यह सब सलेक्ट नहीं करता है तो आप लोगों को अनली LTE पे click कर देना है ठीक है वही select करके लगा देना ठीक है तो अगर बरक करता है तो अच्छी बात है उसके बाद यहाँ पर save पे click कर देना है आप save पे click करने के बाद आप दोस्तों जो हूँ मैं यहाँ पे इसको मैं जो हमने यह new APN बनाया है तो उसको हम लगा लेते लगाने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर मैं आपको प्ne इंटनेट की speed दखाता हूं ठीक है और उसके बाद यहाँ पर मैं आजाता हूँ मनि अप्लिकरिशकिन की तरब ठीक है यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको दखाता हूं ठीक है अब मैं speed पर चलता हूँ ठीक है मैंने speed वाले application open कर लिया है अब यहाँ पर दोस्तों मैं दखाता हूँ आपको ठीक है अब थोड़ा सा aid आ गया क्योंकि तो यह आता है application जो paid होती हुए उन पर नहीं आता है ठीक है तो इसको हम cut कर देते हैं अब यहाँ पर start पर click करते पहले का तो आप लोगोंने मेरा इंटरनेट स्पीड देखा था ठीक है अब इस बार का देखना वाई कितना स्पीड आता ठीक है अब यहां पर आप लोग देख सकते हो बुम गाइस 17.89 mm की जो है स्पीड आ रही है दोस्तों आप लोग देख लिजे दिहान से ठीक है कितना अच्छा जो है स्पीड बढ़ चुका है अब ठीक है तो दोस्तों अगर आप लोग के पास भी जो है 4G मुवाइल है तो आप लोग जो है ऐसे जो है आप लोग देख सकते हूं स्क्रीनिंग पे मैं भी पब जीलाट खेलता हूं छेए अपंग बढ़ियो में करता हूं तो दोस्तों बास हम बिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहें बंदे मात्रम